कक्षा नाइन्थ का पहला पाठ संख्या पद्धति। कक्षा नाइन्थ का जो है पहला पाठ है गणित विषय में, वो पहला पाठ है संख्या पद्धति है। संख्या पद्धति के बारे में आप पहले भी पढ़ चुके हैं कक्षा आठ और सात में। तो यहाँ पे हम संख्या पद्धति का की शुरुआत करेंगे। सबसे पहले संख्या पद्धति में आता है प्राकृतिक संख्याएँ या प्राकृतिक संख्याएँ या नेचुरल नंबर। तो प्राकृतिक संख्याएँ किन्हें कहते हैं? आप जानते ही हैं कि एक से एक से शुरू होने वाली, यानी कि एक से और अनंत तक चलने वाली संख्याओं को कहते हैं प्राकृतिक संख्याएँ। मेरा कहना मतलब यह है, जब गिनती की संख्याएँ एक से शुरू होती हैं, one two three four five six extra infinite तक, जब गिनती की संख्याएँ एक से शुरू होती हैं और अनंत तक चलती हैं, उन्हें कहते हैं प्राकृतिक संख्याएँ। One two three four five six seven eight nine so on so on, यानी कि ये ख़त्म नहीं होती हैं। यानी कि सबसे छोटी जो प्राकृतिक संख्या है वो एक है और सबसे बड़ी जो प्राकृतिक संख्या है वो कोई भी नहीं है, सबसे बड़ी वो चलती रहती है। तो जब गिनती की संख्या वन से स्टार्ट हो, यानी कि एक से शुरू हो, उसे कहते हैं प्राकृतिक संख्याएँ या नेचुरल नंबर। उसके बाद नंबर दूसरे पे आता है पूर्ण संख्याएँ, यानी कि होल नंबर। पूर्ण संख्याएँ मैंने जैसे अभी आपको कहा ऊपर में कि जब एक से शुरू होने वाली और अनंत तक चलने वाली संख्याओं को कहते हैं प्राकृतिक संख्याएँ, और शून्य से शुरू होकर के अनंत तक चलने वाली संख्याओं को कहते हैं पूर्ण संख्याएँ, यानी कि होल नंबर। तो ये ये प्राकृतिक संख्याएँ शुरू होंगी एक से और पूर्ण संख्याएँ शुरू होंगी जीरो से। कहने का मतलब ये है दोनों में अंतर मामूली सा है कि यहाँ पर स्टार्ट एक से हो रहा है प्राकृतिक में और यहाँ पर जीरो से स्टार्ट हो रहा है पूर्ण संख्याओं में। तो जीरो से लेकर के अनंत तक चलने वाली, या ध्यान रही अनंत तक चलती है, खत्म कभी नहीं होती हैं, तो इन संख्याओं को कहते हैं पूर्ण संख्याएं। तो प्राकृतिक हो गया, पूर्ण संख्याएं हो गया। और आप देख रहे होंगे, अब इसका मतलब कहना मतलब यह है, अगर हम जीरो को छोड़ दें, अगर माना जीरो को न लें, तो जीरो के अलावा अन्य संख्याएं जो भी होती हैं, चाहे वो एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो, छः हो, एक्स्ट्रा सोन, जो भी संख्याएं हों, जीरो के अलावा सभी संख्याएं प्राकृतिक भी हैं, पूर्ण भी हैं। लेकिन जीरो सिर्फ वो संख्या है जो पूर्ण संख्या है, यह प्राकृतिक संख्या नहीं है। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है, तो आप कहेंगे सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है, एक है। और सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन सी है, वो हम कहेंगे जीरो है। तो तो कहने का मतलब ये है, जीरो के अलावा क्या, जीरो के अलावा सभी संख्याएं प्राकृतिक भी होती हैं और क्या पूर्ण भी होती हैं। उन्हें प्राकृतिक संख्याएं भी कहते हैं और पूर्ण संख्याएं भी कहते हैं। लेकिन जीरो प्राकृतिक संख्या नहीं है, वह एक पूर्ण संख्या है। यानी कि जीरो सिर्फ एक पूर्ण संख्या है, प्राकृतिक नहीं है। और जीरो के अलावा अन्य सभी संख्याएं प्राकृतिक भी हैं, पूर्ण भी हैं। अगर मैं आपसे पूछूं भाई प्रश्न, मैंने आपसे पूछा भाई कि जो है कि सौ सौ क्या है? तो आप कहेंगे सौ क्या है? मैं कहूँगा प्राकृतिक है कि पूर्ण है? आप कहेंगे कि सौ प्राकृतिक संख्या भी है और सौ पूर्ण संख्या भी है। तो यहाँ पे हमने प्राकृतिक संख्याओं के बारे में पढ़ लिया, पूर्ण संख्याओं के बारे में भी थोड़ा पढ़ दिया। अब आता अगला पूर्णांक पूर्णांक संख्याएँ पूर्णांक संख्याएँ। तो अब पूर्णांक संख्या में आप देख लीजिए, जितने भी प्राकृतिक संख्याएँ थी वो भी इसमें आ रखी हैं, plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, extra extra. और जितने भी माइनस संख्याएँ हैं, one minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, वो भी पूर्णांक हैं और ज़ीरो भी पूर्णांक आता है। पूर्णांक इन्हें कहते हैं। तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि पूर्णांक संख्याएँ किसे कहेंगे? सभी पूर्ण संख्याएँ, सभी पूर्ण संख्याएँ और प्राकृतिक संख्याओं की सभी ऋणात्मक संख्याओं को हम पूर्णांक कहते हैं। यानी कि अगर हम जो भी संख्याएँ हैं, मैंने कहा ज़ीरो भी इसमें आता है, ये भी प्राकृतिक संख्याएँ भी पूर्णांक हैं, पूर्ण संख्याएँ भी पूर्णांक हैं, और इसमें जो है प्राकृतिक संख्याएँ भी आती हैं, पूर्ण संख्याएँ भी आती हैं। इसकी परिभाषा हम ये कह सकते हैं, इसकी परिभाषा हम ये भी कह सकते हैं कि सभी पूर्ण संख्याएँ, सभी क्योंकि शून्य से शुरू हो रही हैं, पूर्ण संख्याएँ शून्य से शुरू होती हैं, सभी पूर्ण संख्याएँ और प्राकृतिक संख्याओं की ऋणात्मक संख्याएँ पूर्णांक संख्याएँ कहलाती हैं। तो इनकी परिभाषाएँ आप इस इनकी परिभाषाएँ आप इस तरह से लिखेंगे कॉपी में। पहले लिखेंगे आप प्राकृतिक संख्याएँ, परिभाषा आप खुद लिखेंगे उदाहरण सहित कि एक से लेकर के अनंत तक चलने वाली संख्याओं को प्राकृतिक संख्याएँ कहते हैं, जैसे one two three four five six extra dash कर देना। पूर्ण संख्याएँ शून्य से अनंत तक चलने वाली संख्याओं को पूर्ण संख्याएँ कहते हैं, जैसे zero one two three four five extra extra. और जब पूर्णांक लिखेंगे आप तो हम ये लिखेंगे कि सभी पूर्ण संख्याएँ और प्राकृतिक संख्याओं की ऋणात्मक संख्याएँ पूर्णांक संख्याएँ कहते हैं, जैसे कि ये लिखी हुई हैं। अब इसमें भी पूर्णांक भी दो प्रकार के होते हैं। हम यहाँ देख रहे हैं कि जो है प्राकृतिक संख्याएँ सिर्फ धनात्मक होती हैं, ऋणात्मक बिल्कुल नहीं होती हैं। पूर्ण संख्याएँ भी सिर्फ धनात्मक होती हैं, ऋणात्मक बिल्कुल नहीं होती हैं। जबकि पूर्णांक में जो है प्लस भी होते हैं, माइनस भी होते हैं। और सिंपल सी बात है, जिस पूर्णांक के आगे प्लस लगा होगा उसे कहेंगे हम धनात्मक पूर्णांक, जिसके आगे ऋण लिखा उसको कहेंगे ऋणात्मक पूर्णांक। धनात्मक पूर्णांक में one two three four five extra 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 so on. ऋणात्मक पूर्णांक में minus one, minus two, minus three, minus four, ऐसे एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा माइनस फाइव, ऐसे ऐसे। और इसमें जो है जीरो जीरो तो न धन पूर्णांक होता है, जीरो न धन पूर्णांक होता है, ऋण पूर्णांक होता है, जीरो सिर्फ जीरो पूर्णांक होता है बस। उसको हम वैसे जीरो को हम वैसे लिखते हैं धन पूर्णांक में ही लिखते हैं उसको हम, लेकिन उसे हम ये कहते हैं जीरो न धन पूर्णांक में आता है, ऋण पूर्णांक में आता है, लेकिन उसको हम लेंगे धन पूर्णांक में ही लेंगे। तो सिंपल सी बात है, जिन पूर्णांक के आगे प्लस चिन्ह लगा हुआ है, यहाँ पर कोई चिन्ह नहीं लगा हुआ है लेकिन उसको हम प्लस ही मानते हैं। तो जिस पूर्णांक के आगे प्लस चिन्ह लगा होता है उसे कहते हैं धनात्मक पूर्णांक, और जिस पूर्णांक के आगे माइनस चिन्ह लगा होता है उसे कहते हैं ऋणात्मक पूर्णांक। जैसे plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, ये धनात्मक पूर्णांक हैं क्योंकि इनके आगे प्लस लगा हुआ है, और जिनके आगे माइनस लगा होता है उन्हें कहते हैं ऋणात्मक पूर्णांक। तो पूर्णांक दो प्रकार के हो गए, धनात्मक और ऋणात्मक। जबकि प्राकृतिक संख्याएं और पूर्ण संख्याएं सिर्फ धन में होती हैं, ऋण में कभी नहीं होती हैं। पूर्णांक प्लस में भी होते हैं और माइनस में भी होते हैं। अब अब <clears throat> प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं और पूर्णांक के बाद आता है प्रमेय संख्याएं। यहाँ से नया टॉपिक शुरू होता है आपको। प्रमेय संख्याएं वैसे आपने आठ में पढ़ा हुआ है, इसको फिर आपको पढ़ना है। प्रमेय संख्याएं किसे कहते हैं, मैं परिभाषा इसकी कह रहा हूँ, आप खुद लिख देना इसकी। प्रमेय संख्याएं जिन संख्याओं को हम भिन्न जिन संख्याओं को हम भिन्न पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं उन्हें प्रमेय संख्याएं कहते हैं। क्या कहा मैंने? मैंने ये कहा जिन संख्याओं को हम भिन्न पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं उन्हें प्रमेय संख्याएं कहते हैं। अब भिन्न पी बटे क्यू मीन्स जहाँ पर क्यू बराबर नहीं है शून्य के, भिन्न पी बटे क्यू मीन्स कोई भिन्न हो, कोई भी भिन्न हो, आप कोई भिन्न लिख दीजिए, कोई भी भिन्न लिख दीजिए। हमने लिखा सात बटे आठ, मैंने लिखा ग्यारह बटे तीन, मैंने लिखा ऋण पाँच बटे छः, मैंने लिखा सात बटे ऋण दस, मैंने लिखा नौ बटे पाँच, कुछ भी संख्या हो, बहुत सारी संख्याएं होती हैं। तो भिन्नों को हम प्रमेय संख्याएं कहते हैं। भिन्न आपने पहले पढ़ा हुआ है, भिन्नों को हम प्रमेय संख्याएं भी कहते हैं। प्रमेय संख्या मैंने आपको कहा कि भिन्न जिन संख्याओं को हम भिन्न पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं उन्हें प्रमेय संख्याएं कहते हैं, जहाँ पर क्यू शून्य के बराबर नहीं हो सकता है। प्रमेय संख्या में कई एग्जाम्पल आप सकते हैं, सात बटे आठ, ग्यारह बटे तीन, ऋण पाँच बटे छः। इसमें वही नियम है पूर्णांक की तरह कि भाई मैंने मैंने कहा कि जिन प्रमेय संख्याओं के प्लस चिन्ह लगा हुआ है उन्हें कहेंगे हम धनात्मक प्रमेय संख्याएं। जैसे सात बटे आठ के आगे धन चिन्ह है, इसे कहेंगे हम धनात्मक प्रमेय संख्या। ग्यारह बटे तीन के आगे प्लस चिन्ह है, इसे कहेंगे हम धनात्मक प्रमेय संख्या। ये माइनस माइनस चिन्ह लगा हुआ है ऋणात्मक प्रमेय संख्या, ये भी ऋणात्मक प्रमेय संख्या और ये धनात्मक प्रमेय संख्या। लेकिन जैसे मैंने आपको ये कहा कि प्रमेय संख्याएं भिन्नों को कहते हैं, इन्हें प्रमेय संख्याएं। अब प्रश्न ये आता है जो ये पूर्णांक हैं या जो ये पूर्ण संख्याएं हैं या जो ये प्राकृतिक संख्याएं हैं, क्या इन्हें भी हम प्रमेय संख्याएं कहते हैं? वैसे नियम अनुसार तो मैंने ये कहा कि भिन्नों को प्रमेय संख्या कहते हैं, लेकिन जो पूर्णांक होते हैं, कोई पूर्णांक हो, चाहे वो प्लस में हो चाहे वो माइनस में हो, यानी चाहे वो धनात्मक हो चाहे वो ऋणात्मक हो, इन पूर्णांकों को भी हम प्रमेय संख्याएं कहेंगे। क्यों? मैं मैंने आपको कहा भाई जैसे कोई पूर्णांक है सिक्स, मानो कोई पूर्णांक क्या है, मान लो कोई पूर्णांक है क्या सिक्स, तो ये सिक्स एक पूर्णांक है। ये प्रमेय संख्या क्यों है? क्योंकि इसको हम कैसे लिखते हैं सिक्स अपॉन वन, यानी कि छः बटे एक। तो हम किसी भी पूर्णांक के हर में एक लगा करके नीचे से, यानी कि हर में क्या एक लगा लगा करके उसको प्रमेय संख्याएं बना सकते हैं। जैसे माना ऋण ग्यारह एक पूर्णांक है, कैसा पूर्णांक है? ऋणात्मक पूर्णांक है। तो मैंने इसको प्रमेय संख्या कैसे बनाएंगे? ऋण ग्यारह बटे एक। तो कोई भी संख्या, कोई भी संख्या हो, कोई भी पूर्णांक हो, चाहे वो प्लस में हो चाहे वो माइनस में हो, चाहे पूर्णांक धनात्मक हो चाहे पूर्णांक ऋणात्मक हो, उनके हर में हम एक लगा करके उसको हम प्रमेय संख्या बना सकते हैं। तो कोई पूर्णांक मैंने तुम्हें कहा भाई जैसे कि ऋण पचास, एक ऋणात्मक पूर्णांक है क्योंकि वो ऋण पचास है। अब इसको परिमेय संख्या बनाइए, आप क्या करेंगे, ऋण पचास बटे एक, ये परिमेय संख्या बन गई। मैंने तो मैं कहा भाई कि जो है क्या इक्कीस है, ये एक पूर्णांक है, धनात्मक पूर्णांक है, इसको परिमेय बनाइए आप इक्कीस बटे क्या एक। यहाँ तक कि जीरो भी, जीरो एक पूर्णांक है, इसे हम एक लगाइए, बन गए परिमेय संख्या है। यानी कि जो भिन्न हैं, फिर सुन लीजिए, जो भिन्न हैं वो तो परिमेय संख्याएं हैं ही हैं, लेकिन जो पूर्णांक हैं उनके आगे भी हम उस, उनके सॉरी उनके नीचे हर में भी हम एक लगा करके उनको हम परिमेय संख्याएं बना सकते हैं। तो भिन्नों को परिमेय संख्याएं कहते हैं और पूर्णांकों के हर में एक लगाने से वो भी क्या बन जाती है, परिमेय संख्याएं बन जाती हैं। तो परिभाषा मैंने आपको सारी बोल दी। परिमेय संख्याओं की परिभाषा लिखेंगे, जिन संख्याओं को हम भिन्न पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं उन्हें परिमेय संख्याएं कहते हैं। यहाँ पर क्यू शून्य के बराबर नहीं होता है। जैसे कोई भिन्न लिख दीजिए, भिन्न के अगर आप कोई पूर्णांक लिखते हैं उनके हर में एक लगाते हैं तो वो भी क्या बन जाती है, परिमेय संख्या। मैंने मैंने तुम्हें कहा एक दो तीन चार पाँच या ऋण एक ऋण दो ऋण तीन ऋण चार ऋण पाँच, कोई भी हो, चाहे वो धन में हो चाहे वो ऋण में हो, उन्हें हम पूर्णांक कहते हैं और इन्हें परिमेय संख्याएं भी कहते हैं। आइए इसको भी एक बार फिर से संक्षेप में समझ लें। संख्या पद्धति, मैंने आपको कहा प्राकृतिक संख्याएं जिन जो संख्याएं एक से शुरू होती हैं, यानी कि गिनती जब एक से शुरू होती है उसे कहते हैं प्राकृतिक संख्याएं, और जब गिनती शून्य से स्टार्ट होती है, शुरू होती है, उसे कहते हैं पूर्ण संख्याएं। शून्य एक पूर्ण संख्या है, प्राय संख्या नहीं है। शून्य के अलावा अन्य संख्याएं प्राकृतिक भी होती हैं और क्या पूर्ण संख्याएं भी होती हैं। सिर्फ शून्य एक पूर्ण संख्या होती है। अब यहाँ प्रश्न ये आता है कि जो है एक क्या है, एक प्राकृतिक भी है, पूर्ण क्या है, पूर्ण भी है, दो क्या है, प्राकृतिक भी है, पूर्ण भी है, तीन क्या है, प्राकृतिक भी है, पूर्ण भी है, लेकिन शून्य क्या है, सिर्फ एक पूर्ण संख्या है। पूर्णांक भी मैंने आपको बता दिया कि सभी पूर्ण संख्याएं और प्राकृतिक संख्याओं, ऋणात्मक संख्याओं को पूर्णांक संख्याएं कहते हैं। जिनके आगे धन चिन्ह लगा होगा उन्हें कहेंगे हम धनात्मक पूर्णांक, जिनके आगे ऋण चिन्ह लगा उसको हम कहेंगे ऋणात्मक पूर्णांक या नेगेटिव इंटीजर्स। अब उसके बाद आता है क्या, परिमेय संख्या यानी कि भिन्न। जिन संख्याओं को हम भिन्न पी बड़े क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जहाँ पर क्यू शून्य के बराबर नहीं होता है, उसे परिमेय संख्याएं कहते हैं। जैसे कोई भिन्नों को आप लिख दीजिए, यहाँ तक कि मैंने आपको जो कहा यहाँ पूर्णांक के बारे में समझाया था, पूर्णांक के बारे में समझाया था, वो भी परिमेय संख्याएं होती है क्योंकि हर, उनके हर में हम एक लगा सकते हैं। तो बच्चों आपको पहले पार्ट में पाठ का नाम लिख करके संख्या पद्धति डाल करके फिर कॉपी में प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, पूर्णांक संख्याएं और परिमेय संख्याओं की परिभाषा लिखनी है, जो मैंने अभी आपसे कही विद एग्जाम्पल, उदाहरण सहित। तो आप इन परिभाषाओं को फिर कॉपी में लिख करके आगे का अध्याय, आगे के प्रश्नावली किस तरह से करनी है वो मैं आगे बताऊंगा आपको।